Hi friends, welcome to our channel super trader Lakshya. पहली बार बहुत सारे लोग यहाँ पे आ रहे होंगे तो वीडियो को लाइक ज़रूर करें और ये एक बिलीफ बिल्डर और आपको रियलिटी चेक बताने वाला वीडियो चाहता हूँ हो तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब ज़रूर कर लें। और ये उन सारे ऑप्शन ट्रेडर जो लोग ट्रेडिंग करने आए हैं और मार्केट को एक कैसीनो समझ के बैठे हैं उनके लिए भी है। यहाँ पे मेरा Profit बना है, बड़ा Profit है। इसको देख के काफ़ी लोग यहाँ पे मोटिवेट होंगे और काफ़ी लोग यहाँ पे डरेंगे, काफ़ी लोग यहाँ पे निगेटिव भी सोचेंगे। कई लोग सोचेंगे ये नकली है, ठीक है, तो वो भी मैं यहाँ पे वैलिडेट करूंगा। और दूसरी चीज़ है, कई लोग को लगेगा कि आ, ये मार्केट में पैसा बहुत ज़्यादा रिस्क लेके बनता है और कई लोग को लगेगा कि यार क्या कम रिस्क में भी पैसे बन सकते हैं बड़े, और करें तो करें क्या, सिंपल। तो यहाँ पे सिंपल है, मार्केट ने एक गैप डाउन दिया। मेरा एंटिसिपेशन, एंटिसिपेशन कह लो, एनालिसिस कह लो, ये था कि मार्केट में जो फेड की पॉलिसी है वो अभी भी क्लियर नहीं है और मार्केट इसको बहुत इजी ले रहा है और इन्फ्लेशन जो है मुझे नहीं लगता इतनी जल्दी नॉर्मल होगी, क्योंकि जो इकोनॉमिक डेटा आ रहा था वो बहुत ज़्यादा कमज़ोर नहीं आ रहा था। तो जब तक इकोनॉमिक डेटा कमज़ोर नहीं होता रिसेशन जैसा, जब तक इन्फ्लेशन क्रश नहीं होती, धीरे धीरे जाती है नीचे और हो सकता है बीच बीच में सीजनल इफेक्ट के कारण ऊपर भी आए। वही चीज़ हुई कल यूएस के डेटा में। और जब ये डेटा आया तो ये सिर्फ ये एचडीएफसी बैंक का एक फॉल आया था, आपको याद होगा, तो उस दिन भी मैंने हेज करके पोजीशन की थी। एक्चुअली मैं सोच रहा था रिजल्ट थोड़ी अच्छे आएंगे, लेकिन रिजल्ट खराब आए और मार्केट बहुत बुरा गिरा। उस दिन मैं हेज था, तो मेरी जो हेज पोजीशन थी वो सिर्फ मेरी टोटल पोजीशन की थर्टी परसेंट या ट्वेंटी फाइव परसेंट थी। उस ट्वेंटी फाइव परसेंट ने मेरे को ऑलमोस्ट आठ गुना, एट टू नाइन टाइम्स पैसा दे दिया। तो नेट नेट मैं फिफ्टी परसेंट पैसा बना के निकला, जबकि मेरी पोजीशन की मेन डायरेक्शन ऊपर की थी, नीचे की नहीं थी। हेजिंग ऐसे बचाती है, तो हेजिंग कुछ तो करो। मैं कह रहा हूं टोटल सुपड़ा साफ होने से बेटर है कि आप थोड़ा हेज करके जाओ। उसके बारे में बात करूंगा। कई बार हम नहीं करते हैं, लेकिन आज एक्सपायरी थी इसलिए करना जरूरी था। दूसरी चीज है कि मार्केट में बड़े गैप अप गैप डाउन ऐसे इवेंट के टाइम पे आते हैं जब उस इवेंट से कुछ ज्यादा उम्मीद ना हो, तभी वहां पे फटता है मार्केट एक तरफ। तो ज्यादा उम्मीद नहीं थी, लेकिन डेटा क्या आया, निगेटिव आया उम्मीद से, तो मार्केट नीचे की तरफ गया यूएस में और हमारा मार्केट भी रिएक्शन किया, क्योंकि हमारा मार्केट पिछले कई दिनों से अप डाउन अप डाउन ही कर रहा है। तो ये गैप डाउन आया, मैंने यहाँ पे Exit कर लिया खुलते ही पहले पांच मिनट के अंदर। उसके बाद यहाँ से और गिरा, तो जब मैं निकला उसके बाद प्रीमियम 200 पॉइंट और ऊपर गया। लोगों को लगा होगा यार तुम जल्दी निकल गए। अभी वो प्रीमियम जहां से मैं निकला उससे 200 पॉइंट नीचे है। अब लोग बोलेंगे ठीक निकल गए। देख रहे हो, निकला मैं वहीं जहां निकला, लेकिन कुछ मिनटों बाद, एक घंटे बाद लोगों की सोच और देखने का नजरिया बदल गया, क्योंकि मार्केट बदल गया। तो मार्केट कभी स्टैटिक नहीं रहता, पहली चीज हमेशा याद रखना। तो यहाँ पे वही चीज है, फिलहाल ये जो डिप आया, इसके डिप में मैं निकल गया। मैं अपनी पोजीशन पहले दिखा देता हूँ, ये मेरी पोजीशन है, ठीक है।
ये पोजीशन है, देख सकते हो ये चल रहा है, ठीक है। ये ऑर्डर्स हैं, ये धन का ब्रोकर है, काफी अच्छा ब्रोकर है, मैं इसको यूज कर रहा हूँ इस फाइनेंशियल ईयर से पूरा। आप देख सकते हो सारे प्राइजेस यहाँ पे चल रहे हैं। तो ये आपके ऑर्डर्स हैं। मैं शुरू में ही निकल गया बिल्कुल, आप देखो टाइम देख लो, मैं रुका ही नहीं ज्यादा, ठीक है। तो सिंपल था मेरा लॉजिक कि भैया मेरे को ज्यादा नहीं रुकना है, ठीक है। और आप देखो यहाँ पे करंट प्राइस, मैं निकला कहाँ, 515 पे चल रहा है 316, लेकिन ये गया कहाँ था, 720 भी गया था। तो वहां पे लोगों को क्या लगा होगा, अरे यार तुम जल्दी निकल गए। अभी क्या लग रहा है, यार तुम ठीक निकल गए। यही मैं कहना चाह रहा हूं, यही यही पे लोग फंस रहे हैं। अगर आपके निकलने के बाद वो ऊपर होता, आप दोबारा घुसते। आप एक घंटा रुक जाओ और देखो, कई बार ऐसा होगा, कई बार नहीं, ऑलमोस्ट 70% टाइम्स ऐसा होगा, एक घंटे और रुक जाओ, आप जहां पे निकले आप बोलोगे ठीक निकले। बस यहीं पे ग्रीड और लालच और FOMO, fear of missing out, अरे मिस हो रहा है यार और घुस जाता हूं, वहीं पे गड़बड़ होती है सारी। तो सारे लोग यहीं पे गड़बड़ कर रहे हैं, ये बताना मैं चाहता था। तो आज का जो Profit है कितना है, गोल्डन फिगर। मैं इस, इसलिए वीडियो बना रहा हूँ क्योंकि मेरे लिए ये फिगर थोड़ा सा मेरे को एक अच्छा लगता है कि हाँ यार चलो ये फिगर आया। कल मेरा loss था, ठीक है, लेकिन उसके पहले लगातार 16 दिन, 16 ट्रेडिंग डेज लगातार, ट्रेडिंग डेज बोल रहा हूँ, लगातार ग्रीन था मैं। तो कल मेरे को दुख इस चीज का नहीं हुआ, दुख इस चीज का हुआ कि मेरा इमोशनल जो कंट्रोल था वो मैंने खोया, क्योंकि मैं ग्रीन में था, 9 लाख ग्रीन में था। लेकिन मैंने लगा, मुझे लगा यार आज बड़ा दिन हो सकता है, होता है ऐसा आपके साथ, तो वो बड़े दिन के चक्कर में हम अपनी लगवा लेते हैं। तो यहाँ पे वन लाख, 1 Crore का Profit है, ये मैंने हेज कर रखा था, ठीक है। ये आपका हेज मैंने ज्यादा नहीं किया था क्योंकि अगर मैं बहुत ही गलत हुआ तो भी मेरे को कुछ तो बनेगा, लेकिन मुझे उम्मीद थी क्योंकि निफ्टी भी लिया है मैंने, तो निफ्टी की एक्सपायरी आज नहीं है कल है, और मैं हाई पे पुट ले रहा हूँ। दो चांसेस हो सकते थे, या फिर मार्केट फ्लैट खुलता या फिर मार्केट थोड़ा सा गैप अप खुलता। ये दो सिनेरियो मेरे को दिख रहे थे। मार्केट गैप डाउन दिया, ठीक है, फीलिंग लकी, रिस्क लिया, रिवॉर्ड मिला, थोड़ी हेज भी थे, ठीक है। इसके लिए इसमें कुछ बहुत साइंस बताने वाली नहीं है। साइंस ये है बताने वाली कि मैं निकला, निकलने के बाद जो खेल हुआ, जो ये अभी आपको 325 दिख रहा है, ये 720 भी था, अभी मैं निकला 515 पे। तो ये सारी चीजें आपको समझनी है। कई लोग बोलेंगे ये नकली है, ये फेक है, कई लोग को मुझे लगता है मेरे बाल भी फेक हैं, है ना। <laughs> कई लोग तो भगवान पे विश्वास नहीं करते, उनको विश्वास कैसे दिलाया जाए। तो दुनिया में 10% लोग सक्सेस सिर्फ इसलिए नहीं है कि वो कुछ जानते हैं, टैलेंटेड है, भगवान ने कुछ गिफ्ट दिया है, नहीं, उन पे विश्वास है, उनके अंदर विश्वास है कि वो कर लेंगे। और 90% डाउट करते हैं, हर चीज पे डाउट करते हैं। वो बोलते हैं मैं नहीं कर पाया, मेरा पड़ोसी नहीं कर पाया जो उस 90% में है, तो ये कैसे कर लिया। ये सोच है, और ये सोच के साथ आप आगे नहीं बढ़ सकते। तो ये धन ने काफी अच्छा एक इनिशिएटिव लिया है। बस इसका ये है कि ये दिन उसी दिन वैलिड रहता है, तो मैंने इसको ट्विटर पे डाल दिया है, तो डालते ही ये प्रीव्यू दे देता है, है ना, प्रीव्यू होता है। तो इस पर क्लिक करूंगा, ये तो ये वेरीफाइड लिंक है, Pnl verified by Dhan, ठीक है, इसको कोई मैनिपुलेट नहीं कर सकता, ये धन का डोमेन है। तो ये जो चीज है ये आपका दिखाता है कि ये जेन्युइन है, सच है, और ये आपका Profit वेरीफाइड है। ब्रोकर वेरीफाई कर रहा है कि हाँ भाई इस बंदे ने इतना बनाया। तो ये मेरा हो गया, मैंने आपको यहाँ टर्मिनल भी दिखा दिया है, ठीक है, और ऑर्डर भी दिखा दिए। तो अब इसके बाद कुछ बचता नहीं दिखाने लायक। बस यही बताना चाहता हूँ कि मार्केट में क्या सोच लेके जाने का है। रिस्क ले रहे हो ना अगले दिन, कई लोग बोलते हैं कि एंजाइटी नहीं होती आपको, होती है, होती है फॉर श्योर, लेकिन एक्सेप्टेंस होना चाहिए। कल क्या होगा वही होगा जो होना होगा, क्या करना है टेंशन। कल रात में मैं लाइव था, मार्केट गिर गया, ठीक है, that is good for me, लेकिन जरूरी नहीं है कि मार्केट वैसे ही खुले जैसा दिख रहा है रात में। कई बार ऐसा होता है सुबह पलट जाता है। तो सुबह 9:15 तक गेम ऑन है। कभी भी रात में टेंशन ले रहे हो, सुबह होना है जो होना है, तो काहे को टेंशन ले रहे हो? जो होना है 9:15 के बाद ही होना है, तो सुबह जो होगा देखा जाएगा। 3:29 पे जो डिसीजन ले रहे हो ना कि मैं कैरी करूं ना करूं, वहां पे सोच लो अगर कल ये गिर गया तो, नहीं गिरा तो क्या होगा क्या नहीं होगा। सारा केस 325 से 329 सोच लो, तभी कैरी करो। दूसरी चीज है, अगर आपको बिल्कुल लग रहा है कि यही होगा तो भी थोड़े से पैसे अपोजिट साइड में डाल दो, थोड़े से, उसको कहते हैं हेजिंग। प्रोटेक्टेड रहोगे, टेंशन कम रहेगी, रहेगी कम रहेगी, क्योंकि वो आपको अगर आप बहुत ही गलत हो गए तो वो पैसा भी बहुत दे देगा, जो मेरे साथ HDFC bank वाले दिन हुआ। उस ट्रेड को मुझे एक्चुअली शेयर करना चाहिए तो मैं नहीं कर पाया उस टाइम, लेकिन that was a wonderful thought which worked. Even if मेरा सारा एनालिसिस था कि ऊपर जाएगा, मार्केट क्रैश हुआ, किसी को नहीं पता था, 2000 पॉइंट HDFC bank कभी इतना बुरा नहीं गिरा पिछले 10 साल 15 साल से मैं देख रहा हूँ, तो किसी को नहीं पता, लेकिन हुआ और दैट प्रोटेक्टेड मी और Profit में निकला। तो दिस इज, ये सब सीखना है आपको, आपको ये नहीं सीखना है कौन पैसा कितना बना रहा है। मैं रोज नहीं डालता, आपको पता है, मैं Profit अभी इस साल का मैं डाल दूंगा ना, मैं अगर उसको हर टुकड़े टुकड़े करके डालता ना, 10 वीडियो बनते, खूब व्यूज आते, मैं नहीं डालता, मेरी आदत नहीं है। मैंने 8-10 दिन वेरीफाइड डाला लगातार, टफेस्ट डे, टफेस्ट डे थे पिछले एक महीने के। आज है 14 फरवरी, वैलेंटाइन डे है, लेकिन उसमें भी मेरा 16 continuous green. It's tough as a option buyer, मैं Option बायर हूं, as it's tough but still I did it. तो I hope you will get some belief, some thought, some learning. और वीडियो अच्छा लगे तो इसको शेयर करना दोस्तों तक कि Profit बनता है, पैसा बनता है, लेकिन सारा काम Profit पे नहीं, Capital पे नहीं, सारा काम इस पे काम करना है, कंट्रोल पे, इमोशनल कंट्रोल पे। निकलने के बाद क्या करूं, मैं अभी फिर से चेस करता पुट को, 515 में 600 में लेता, 700 में नहीं निकल पाता, फंसता, अभी 300 चल रहा है, loss हो जाता। ये आप करते, मैं नहीं कर रहा हूं ना, यहीं पे तो डिफरेंस है, बस यही डिफरेंस में विनर और लूजर।
ठीक है, तो छोटी छोटी बातें हैं और सीखना समझना है तो वीडियो के पिन कमेंट डिस्क्रिप्शन में मैंने लिंक दे दिया है। हमारा स्विंग और scalping का कोर्स है, हमारा ए टू जेड प्रोग्राम है, दोनों आप ज्वाइन कर सकते हैं। फ्री टेलीग्राम चैनल का भी लिंक है। फेक आईडीज से बचें, टेलीग्राम और इंस्टाग्राम पे बहुत सारे फेक आईडीज हैं जो आपको हमारी फोटो लगा के बोलेंगे कि हम आपको पैसा कमवाएंगे। कोई भी हमारी तरफ से आपको मैसेज नहीं आएगा। हमारे सिर्फ जो कोर्स के पेमेंट हैं वो डोमेन वाले पेमेंट रहते हैं, लिंक से होता है, पेमेंट गेटवे के थ्रू। कोई भी पैसा यूपीआई और ये ट्रांसफर वांसफर नहीं, सारा फेक है सारा। तो प्लीज़ ऐसा मत करें, साइबर क्राइम बहुत ज़्यादा बढ़ा हुआ है, उससे बच के रहें। अपने फैमिली में सबको सजग करें कि कोई भी आदमी आपको डबल पैसे ट्रिपल पैसे करने की बात करे तो वो सब फेक और फ्रॉड है। ठीक है, आई होप आपको ये वीडियो अच्छा लगा। अच्छा लगा तो लाइक शेयर सब्सक्राइब। मिलते हैं बहुत जल्दी। Thank you very much and जय हिंद।